पत्नी से तलाक मांग रहे Tej Pratap, Aishwarya पर लगाया प्रताड़ना का आरोप। Krishna होने के बाद भी तेज को नहीं मिली राधा। पांच महीने पहले ही जुड़ा था प्रेम का धागा। नमस्कार, मैं हूं निवेदिता शुक्ला। RJD प्रमुख LALU PRASAD YADAV, जो किसी परिचय के मोहताज नहीं हैं और साल दो हज़ार पंद्रह में बिहार विधानसभा चुनाव में MAHAGATHBANDHAN की जीत के बाद तो LALU PRASAD YADAV के दोनों बेटे भी किसी परिचय के मोहताज नहीं रह गए, क्योंकि MAHAGATHBANDHAN की सरकार बनी जिसमें RJD को अस्सी सीटें मिली थी, JDU को इकहत्तर और CONGRESS को सत्ताईस सीटें मिली थी। NITISH KUMAR मुख्यमंत्री बने और LALU PRASAD YADAV के छोटे बेटे TEJASWI YADAV को उप मुख्यमंत्री का पद दिया गया। वहीं उनके बड़े बेटे Tej Pratap को स्वास्थ्य मंत्री पद की जिम्मेदारी सौंपी गई। जितने दिन MAHAGATHBANDHAN जिंदा रहा उतने दिन लालू यादव के दोनों बेटे TEJASWI YADAV और Tej Pratap के पद भी बरकरार रहे और MAHAGATHBANDHAN के टूटते ही इन दोनों को अपने अपने पदों को छोड़ना पड़ा और बिहार सरकार के मंत्रियों को बड़े स्तर पर बदला गया। उसके बाद जो जोर शोर से चर्चा उठी वो थी Tej Pratap की शादी की। जी हां, जो कि करीब पांच महीने पहले बारह मई को पटना के वेटरनरी कॉलेज ग्राउंड में पूर्व मंत्री दरोगा राय की पौत्री और पूर्व मंत्री चंद्रिका राय की बेटी AISHWARYA RAI से हुई। लेकिन पांच महीने में ही इस शादी में दरार पड़ गई और अब Tej Pratap तो Krishna है, लेकिन अफसोस उनकी पत्नी ऐश्वर्या राधा नहीं बन पाई। ऐसा हम नहीं बल्कि Tej Pratap खुद कह रहे हैं। दरअसल Tej Pratap ने अपनी पत्नी AISHWARYA RAI पर प्रताड़ित करने का आरोप लगाया है और कोर्ट में तलाक की अर्जी भी दे दी है। जहां एक तरफ Tej Pratap के इस फैसले से परिवार समेत पार्टी कार्यकर्ता काफी हैरत में हैं, वहीं Tej Pratap ने अर्जी वाली बात को खुद ही स्वीकारते हुए कहा है कि ये सच है कि मैंने ऐश्वर्या से तलाक की अर्जी दी है, क्योंकि घुट घुट के जीने से कोई फायदा नहीं है। वहीं जिन वकील YASHWANT KUMar SHARMA के माध्यम से Tej Pratap ने पटना सिविल कोर्ट में अर्जी दाखिल की है, उनके मुताबिक हिंदू मैरिज एक्ट की धारा तेरह ए के तहत Tej Pratap ने अर्जी दाखिल की है, जिसके अंतर्गत दंपति एक तरफा तलाक की मांग कर सकता है।
पूर्व मुख्यमंत्री लालू प्रसाद के लड़के का ये मामला है और शादी अभी भी कुछ दिन पूर्व हुआ था और शादी के बाद इन लोगों के बीच आपस में तालमेल नहीं बैठा, जिस कारण से ये नौबत आ गई। और विशेष की बात करेंगे तो हम विशेष कुछ नहीं कह पाएंगे।
दोनों लोग संयुक्त रूप से दिए हैं या Tej Pratap के लिए?
नहीं, केवल Tej Pratap के लिए थर्टीन ए में फाइल किया हुआ है, केवल Tej Pratap की तरफ से फाइल किया हुआ है।
किस धारा के तहत फाइल किया?
थर्टीन ए
क्या है थर्टीन ए में क्या?
थर्टीन ए में है, मैं हिंदू विवाह अधिनियम के अंतर्गत विच्छेद की व्यवस्था की गई है।
लेकिन एक तरफा विच्छेद की है उसमें।
हाँ हाँ, एक तरफा ही है थर्टीन ए में, और थर्टीन बी में अगर होता तो दोनों कंबाइंड जॉइंटली फाइल होता, तो थर्टीन ए में फाइल किया गया है।
Tej Pratap की इस अर्जी पर अगली सुनवाई उनतीस नवंबर को होगी। बता दें कि बारह मई को हुई इस भव्य शादी में चारा घोटाला मामले में जेल की सजा काट रहे LALU PRASAD YADAV पेरोल पर RANChi से आए थे, जबकि मुख्यमंत्री NITISH KUMAR और केंद्रीय मंत्री RAMVILAS PASWAN समेत सभी राजनीतिक दलों के लोगों ने शादी के इस भव्य समारोह में शिरकत की थी।